हाई दोस्तों नमस्ते किचन में आपका स्वागत है आज हम बनाएंगे राजगिरे के आठे का लड़ू लड़ू बनाने के लिए सबसे पहले हम मद्य माच पर घास रख कर उस पर कड़ाय रखेंगे और आधा टीस्पून गीडा लेंगे अब हम याप पर चोथाई कप मखाना डाल कर अच्छी तरह से बून लेते हैं इस तरह बून लेने से हमारे मखाने क्रंचे हो जाएंगे अब हम मद्य माच पर कड़ाय रख कर चोथाई कप गीडा लेंगे हमारा गी गरम हो चुका है अब हम इसमें दो कप राजगरे का आटा डालेंगे और अच्छी तरह से बून लेंगे हमें आटे को दीमे आज पर अच्छी तरह से बून लेना है हमारा आटा बून कर तैयर हो चुका है अब हम निकाल लेते हैं अब हम यह आपर कड़ाई में दो टेबल स्पून कद्धू कस किया हुआ सुका नारियल डाल कर अच्छी तरह से भून लेते हैं अब हम भूना हुआ सुका नारियल और मखाना को मिकसर के बरतर में डाल कर अच्छी तरह से बारिक कर लेते हैं ये देखे हमारा नारियल और मखान अच्छी तरह से बारिक हो चुका है अब हम इसे राजगरे के आटे के बाउल में निकाल लेते हैं अब हम ये आपर चोथा एकब भूनियोवे मूंगफली डालेंगे अब हम ये आपर मूंगफली को पीस कर बारिक कर लेते हैं हमारी मुंफली की पाउडर तैयर हो चुके अब हम यह आपर आदा कप गुड़ पाउडर डाल कर पीस लेते हैं यह देखे हमारा गुड़ और मुंफली का मिश्रन तैयर हो चुका है अब हम गुड़ और मुंफली के मिश्रन को बाउल में डाल लेते हैं अब हम यहाप पर बचा हुआ आदा कप गूर पाउडर डाल लेते हैं अब हम यहाप पर एक टेबल स्पून भूना हुआ सुका मेवा डाल लेते हैं अब हम इन सब को अच्छी तरह से मिला लेते हैं हमारा लड्डु का मिश्रेन तैयर हो चुक है, Äôm एक हाथ में लड्डु का मिश्रेन लेकर इसे दोनों हातों से दबाते हुई लड्डु बना लेंगे। दोस्तो अगर आपके लड्डु नहीं बन रहे हैं तो आप इसमें दो टेबोस पून दूर डाल सकते हैं। ये देखे हमारे लड़ू तैयर हो चुका है अब हम इसे एक प्लेट में सुर कर लेते हैं एसी रेसीपी देखने के लिए लाइक कीजिए सब्सक्राइब कीजिए और आपके अनुबह हमारे साथ शेर कीजिए